नमस्कार, स्वागत है आप सबका narad tv पर। आप सबके रिक्वेस्ट लगातार मिल रहे हैं कि mahabharat के कलाकारों की जानकारी दी जाए। Krishna और mahabharat के कलाकारों की श्रृंखला साथ-साथ चल रही है। रामायण के कलाकारों की जानकारी भी हम बीच-बीच में देते रहेंगे। और इस श्रृंखला में आज हम आपको बताने जा रहे हैं mahabharat के Krishna Nitish Bhardwaj जी की कहानी।
सब सो ऊंची प्रेम सगाई। दुर्योधन के मेवा त्यागे, साग विदुर घर खाई।
एक जमाना था जब mahabharat में भगवान Krishna का किरदार निभाने वाले nitish Bhardwaj जी घर-घर छाए रहे। इनका जन्म हुआ 2 जून 1963 को महाराष्ट्र में। अभिनय का शौक ये बचपन से ही रखते थे, लेकिन इन्होंने ये नहीं सोचा था कि आगे चलकर अभिनय में करियर बनाना है। नीतीश जी के परिवार का हर सदस्य चाहता था कि नीतीश जी डॉक्टर बने, लेकिन वे इंसानों के डॉक्टर ना बनकर जानवरों के डॉक्टर बनना चाहते थे, क्योंकि उन्हें घोड़े और शेरों से बहुत प्यार था। नीतीश जी ने असिस्टेंट वेटनेरियन के रूप में एक रेस कोर्स ज्वाइन कर लिया, लेकिन कुछ समय बाद इन्होंने ये जॉब छोड़ दी।
जिंदगी का सफर है ये कैसा सफर, कोई समझा नहीं, कोई जाना नहीं।
जब नीतीश जी के पास कोई काम नहीं बचा तो ये दूरदर्शन में बतौर न्यूज़ एंकर काम करने लगे। टेलीविजन में जब इनकी दिलचस्पी बढ़ी तो उन्होंने अपने उन दिनों को याद किया जब वे कॉलेज में होने वाले प्ले एक्टिंग और डायरेक्शन करते थे। उन्होंने बच्चों के लिए थिएटर ग्रुप लिटिल थिएटर में ट्रेनिंग भी ली थी। नीतीश जी ने महसूस किया कि हर एक प्ले करने के बाद उन्होंने अपने बारे में और अधिक जाना है। उन्होंने तय कर लिया कि वे ताउम्र एक्टिंग ही करेंगे।
जो गीत नहीं जन्मा वो गीत बनाएंगे, तेरे प्यार का सुर लेकर संगीत बनाएंगे।
हालांकि नीतीश जी के पिताजी उनके इस फैसले को लेकर काफी उलझन में थे। उनका ख्याल था कि फिल्म इंडस्ट्री में बिना गॉडफादर के सफल होना असंभव है। फिर भी उन्होंने नीतीश जी का पूरा सहयोग किया। नीतीश जी ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत मराठी थिएटर से की। बाद में रवि बासवानी उन्हें हिंदी थिएटर में लेकर आए। हिंदी थिएटर में काम करते करते इन्हें फिल्में ऑफर हुई। 1988 में आई फिल्म त्रिसागनी में इन्होंने नाना पाटेकर के साथ काम किया। फिल्म ज़्यादा कुछ कमाल तो नहीं कर पाई, लेकिन इस फिल्म के बाद इन्हें फिल्मों में काम मिलने शुरू हो गए। इसके बाद इन्होंने कुछ मराठी फिल्मों में भी काम किया, मगर ये सारी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। और इसके बाद वो हुआ जिससे इनको एक नई पहचान मिली।
हे धनंजय, सबसे बड़ा सत्य तो मैं ही हूँ।
मैं ही वो धागा हूँ जिसमें ये सारी प्रकृति मणियों की भांति पिरोई हुई है।
उन्नीस सौ अठासी में जब B R Chopra Mahabharat TV series बनाने लगे तो इन्हें विदुर के रोल के लिए साइन किया गया। उस समय इनकी उम्र महज 24 साल की थी। ये संयोग ही था कि बी आर चोपड़ा, रवि चोपड़ा, पंडित नरेंद्र शर्मा और राही मासूम रजा उस एक्टर के नाम पर सहमत नहीं थे जो mahabharat में Krishna का रोल निभाने वाला था। रवि चोपड़ा नीतीश जी के साथ पहले दो एड शूट कर चुके थे, इसलिए वो उन्हें एक्टर के तौर पर जानते थे। इसके अलावा शकुनी मामा की भूमिका निभाने वाले गुफी पटेल भी उन्हें जानते थे। इस तरह रवि चोपड़ा ने नीतीश जी को Krishna के किरदार के लिए ऑडिशन देने के लिए कहा, लेकिन उन्होंने सीधा इनकार कर दिया। इसकी वजह यह थी कि नीतीश जी ने Krishna के बारे में बहुत कुछ पढ़ रखा था। उनकी माँ विल्सन कॉलेज में साहित्य विभाग की हेड थी। उन्होंने घर पर भी अपनी लाइब्रेरी बनाई थी, इसलिए नीतीश जी को Krishna के बारे में जानने का काफ़ी मौका मिला। अब नीतीश जी की दुविधा ये थी कि क्या ये प्रोडक्शन हाउस उन्हें उस तरह Krishna का किरदार निभाने देगा जैसा वे Krishna के बारे में जानते हैं। उनकी एक दूसरी चिंता ये भी थी कि ये बहुत कम उम्र और अनुभव वाले कलाकार थे, इसलिए उन्हें उस किरदार को निभाना बड़ी जिम्मेदारी लगी जिस पर पूरा धारावाहिक खड़ा हुआ है। बी आर चोपड़ा ने नीतीश जी से कहा था, तुम इस सीरियल के आधार स्तंभ हो, यदि तुम असफल हुए तो मैं भी असफल हो जाऊंगा। इसके बाद नीतीश जी ने उस रोल को इतने शिद्दत से किया कि तीन दशक बाद भी उनका नाम सुनते ही उनके द्वारा निभाए गए Krishna के किरदार की याद आ जाती है। Mahabharat धारावाहिक घर घर काफी लोकप्रिय हुआ। इसमें लोगों को nitish bhardwaj का किरदार इतना पसंद आया कि लोग इन्हें भगवान श्री Krishna समझकर पूजने लगे। ये जिधर जाते लोग इन्हें Krishna कहकर ही संबोधित करने लगे थे। बाद में इन्होंने अपनी इस Krishna वाली छवि को तोड़ने के लिए फिल्मों में वापसी की और कई बॉलीवुड फिल्मों जैसे संगीत, प्रेमदान, प्रेम शक्ति, नाचे नागिन गली गली आदि में काम किया,
मिले मन से ये मन, मिले तन से ये तन, आई मधुर मिलन की सुहानी रैना।
लेकिन ये सारी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर असफल रही। साथ ही साथ इन्होंने कुछ फिल्मों का निर्देशन और लेखन भी किया। फिल्मों में इन्हें असफलता मिली तो इन्होंने राजनीति में रुख किया। उन्नीस सौ छियानवे में वह जमशेदपुर से सांसद हुए। इसके बाद मध्य प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने नीतीश जी को मध्य प्रदेश पर्यटन निगम के अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी। राजनीति में भी जब इन्हें ज़्यादा कुछ सफलता नहीं मिली तो ये लंदन चले गए। दो हज़ार तीन में ये फिर इंडिया वापस आए और रामायण, विष्णु पुराण जैसे सीरियल में काम किया। इसी बीच इन्हें फिर से राजनीति में आने का प्रस्ताव भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मिला। दो हज़ार चार में एक बार फिर वह राजगढ़ लोकसभा क्षेत्र से चुनाव के मैदान में उतरे। उसमें उनका मुकाबला दिग्विजय सिंह के भाई लक्ष्मण सिंह से था।
जिसमें नीतीश जी हार गए। वहीं मध्य प्रदेश की राजनीति में उन्हें कई उतार चढ़ाव देखने पड़े, जिससे वह काफ़ी दुखी भी हुए और यहाँ की राजनीति से दूरी बना ली। इसके बाद इन्होंने अभिनय की दुनिया में आजीवन रहने का निश्चय किया। इन्होंने विदेशों में Krishna के रूप में थिएटर किए और कई सारे टीवी सीरियल्स और फिल्मों में निर्देशन और अभिनय किया। 2013 में इन्होंने ऋतिक रोशन के साथ काम किया फिल्म मोहनजोदारो में। अभी हाल में ही आई फिल्म केदारनाथ में भी ये नजर आए। नीतीश जी आज भी फिल्म नगरी में सक्रिय हैं, देश विदेश में थिएटर भी करते हैं। वहीं इनकी निजी जिंदगी की तरफ रुख करें तो पता चलता है कि नीतीश जी ने मोनिशा पाटिल से उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली शादी की, लेकिन ये शादी चली नहीं। इसके बाद 2008 में मध्य प्रदेश कैडर की आईएएस स्मिता गाटे से इन्होंने दूसरी शादी की। आज ये अपने परिवार के साथ एक हैप्पी मैरिज लाइफ जी रहे हैं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, हो सके तो इस वीडियो को और लोगों से शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।